अगर आपका टैरो Occultt में इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। When I say A to Z मतलब बहुत सिंपल सिंपल बेसिक चीज़ों से लेकर जो भी मेन मेन टॉपिक हैं, each and everything connected and related to tarot is covered in this course. अपनी इस जर्नी को कैसे आप फर्दर लेकर जा सकते हैं, यानी कि कैसे आप एक प्रोफेशनल टैरो कार्ड रीडर बन सकते हैं, अपना करियर टैरो में बना सकते हैं, ये भी इस कोर्स में कवर्ड है। और अगर इसी से ही रिलेटेड कोई भी डाउट, कोई भी सवाल आपके मन में है, आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए जुलाई 2024 की लव टैरो रीडिंग। तो अगर आप जानना चाहते हैं जुलाई मंथ में आपके Partner की क्या एनर्जीज रहेंगी आपके लिए, इस Relationship के लिए आप क्या महसूस करेंगे, फाइनली जुलाई मंथ में क्या होगा, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, यानी कि लगन से भी देख सकते हैं, नाम की राशि से भी देख सकते हैं, सन साइन मून साइन से भी देख सकते हैं। जिस साइन से आप कनेक्टेड फील करते हैं या फिर आपको लगता है कि ये आपका साइन है, उसी साइन के हिसाब से आप टैरो रीडिंग को देख सकते हैं। तो चलिए जी देखते हैं कि जुलाई 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। तो चलिए Capricorns, आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली जुलाई मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है डिटरियोरेशंस। I don't know इस कार्ड को आप कितना देख पा रहे हैं। इस कार्ड में जो फिगर हैं उनके पैर चेन से बंधे हुए हैं और कुछ ऐसा ही हो सकता है मन ही मन या फिर डीपर लेवल के लिए आप कुछ टाइम से या जुलाई स्टार्टिंग में महसूस कर रहे हैं। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा, या फिर मैं ऐसा भी कह सकती हूँ सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे जिसमें आप थोड़ा सा जकड़ा हुआ, थोड़ा सा बंधा हुआ महसूस कर रहे हैं। यानी कि जो आप कहना चाह रहे हैं, जो आप करना चाह रहे हैं, जिस तरीके से अपनी लाइफ में या फिर इस Relationship में आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं, कहीं इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड मन ही मन या फिर से कहूँगी डीपर लेवल के लिए आप बहुत बंधा हुआ, बहुत जकड़ा हुआ महसूस कर रहे हैं। और जो भी आप मन ही मन में महसूस कर रहे हैं, कहीं सरफेस लेवल के लिए टेम्परेंस का कार्ड कहता है आप किसी को भी जाहिर नहीं होने दे रहे हैं। सरफेस लेवल के लिए यानी कि ऊपर ऊपर से बहुत एक बैलेंस आप मेंटेन करके चल रहे हैं। आपकी तरफ से कोई भी ऐसी बात ना हो जाए जो किसी को बुरी लग जाए, जिसकी वजह से चीज़ें ख़राब हों, इस चीज़ का आप बहुत ख्याल रख रहे हैं। अपनी तरफ से एक पीस मेंटेन करने की ऊपर ही ऊपर से आप बहुत कोशिश कर रहे हैं। फिर से कहूँगी मन ही मन में जो भी आप महसूस कर रहे हों।
लेकिन कहीं मिड जुलाई में इस चीज़ को आप नहीं कंटेन कर पा रहे हैं और यहाँ पे टू ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है आपकी तरफ से किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से एक डिस्टेंस इस Relationship में आ रहा है। आप अपने Partner के साथ एक टुगेदरनेस जो चाह रहे हैं लेकिन कहीं इमोशनली लो फील कर रहे हैं या फिर किसी भी तरीके से थोड़ा सा विड्रॉ करते हुए दिख रहे हैं और इसके लिए सब Capricorns के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। लेकिन डीपर लेवल के लिए टैबू का कार्ड कहता है आपको कुछ चीज़ें ठीक नहीं लग रही हैं या फिर आपको लग रहा है कि भाई कुछ चीज़ें सही नहीं हैं और कहीं कुछ चीज़ें मना हैं असूलों के हिसाब से या फिर रिलीजन या you know society के हिसाब से, और इन चीज़ों के बारे में आप बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं। होता है ना कभी-कभी कि हमारी कास्ट डिफ़र करती है या फिर एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर होता है। ये मैं आपको सिर्फ और सिर्फ एग्जाम्पल दे रही हूँ, सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफ़र करेंगे, तो इस तरीके का कोई भी रीज़न हो सकता है जिसकी तरफ से आपको कुछ चीज़ें ठीक नहीं लग रही हैं। आपको लग रहा है टेक्निकली या फिर से मैं कहूँगी रिलीजन के हिसाब से, सोसाइटी के हिसाब से ठीक नहीं है और इसी वजह से शायद आपकी तरफ से एक डिस्टेंस इस Relationship में आ सकता है। एंड कहीं एंड जुलाई के लिए यहाँ पे स्टार का कार्ड कहता है कि एक क्लैरिटी आपके मन में आ रही है। जैसे कि अभी हमने देखा कि मिड जुलाई में थोड़ा सा आप चीज़ों को लेकर you know अपने आप को रिस्ट्रिक्ट कर रहे हैं, या फिर मैं कहूँगी मिड जुलाई तक अगर आप थोड़ा सा होल्ड बैक कर रहे थे तो कहीं एक पॉजिटिविटी आपके मन में आती हुई दिख रही है। डीपर लेवल के लिए प्लेयर का कार्ड देखिए बहुत सारी बातें कहता है। फिर से कहूँगी ये जनरल रीडिंग है तो सबकी सिचुएशन डिफर है। कुछ के लिए हो सकता है कि Capricorns आपको ऐसे लग रहा है कि भाई चीज़ों को ना इतना सीरियसली नहीं लेना चाहिए, थोड़ा सा एक प्लेफुलनेस वाली एनर्जीज में रहें, थोड़ा सा चीज़ों को कैजुअली लें। हो सकता है पीछे आप बहुत ज़्यादा ही चीज़ों को सीरियसली ले रहे थे, बहुत ज़्यादा ही छोटी छोटी सी चीज़ों को अहमियत दे रहे थे और कहीं एंड जुलाई में आपको ऐसे लग सकता है कि भाई इतना भी अगेन सीरियसली चीज़ों को नहीं लेना चाहिए। कुछ के लिए हो सकता है कि आप लॉन्ग टर्म के बारे में नहीं सोच रहे हैं, आपको ऐसे लग रहा है कि भाई अभी जो मोमेंट है, अभी जो पल है उसको फुल्ली इंजॉय करो, बहुत ज़्यादा अगेन कमिटमेंट या फिर लॉन्ग टर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ों को सीरियसली ना लें। और कुछ Capricorns के लिए ये भी हो सकता है कि आपको ऐसे लग रहा है कि आपके Partner कहीं इस Relationship को लेकर सीरियस नहीं है, आपके Partner कहीं एक प्लेयर वाली एनर्जीज में हैं, यानी कि you know again मैं कहूँगी आपको लेकर सीरियस नहीं है। और कुछ Capricorns की भी Partner के लिए ऐसी एनर्जीज रह सकती हैं। देखिए फिर से कहूँगी ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं।
तो देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पे muse of voices and under a spell के कार्ड्स हैं। सरफेस लेवल के लिए हो सकता है कि वो बहुत ही लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, यानी कि Capricorns आपको ऐसे लग रहा है कि बहुत माइंड से चल रहे हैं, बहुत ज़्यादा अगेन लॉजिकली हर चीज़ को डील कर रहे हैं, इमोशन सेंटिमेंट्स मिसिंग हैं, लेकिन रियलिटी में ऐसा नहीं है। डीपर लेवल के लिए अंडर अ स्पेल का कार्ड कहता है कि आपका बहुत एक मैजिकल इन्फ्लुएंस उनके ऊपर है। उनको ऐसे लग रहा है कि पता नहीं आपने उनके ऊपर क्या जादू कर दिया है, क्या एक you know आपका नशा उनके ऊपर हो गया है कि वो किसी और चीज़ के बारे में सोच नहीं पा रहे हैं, किसी और चीज़ पे फोकस नहीं कर पा रहे हैं। और फिर से कहूँगी सरफेस लेवल के लिए आपको ऐसा नहीं जाहिर होने दे रहे हैं। एंड मिड जुलाई के लिए नाइन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि किसी चीज़ को लेकर बहुत एक स्ट्रेस, बहुत एक टेंशन महसूस कर रहे हैं। डीपर लेवल के लिए टर्न्ड ऑफ का कार्ड कहता है कि कोई चीज़ उनको हर्ट कर रही है या फिर किसी चीज़ को लेकर फिर से कहूँगी बहुत टेंशन स्ट्रेस ले रहे हैं। जैसे होता है ना उनकी बत्ती बुझ गई हो, वो कुछ सोच नहीं पा रहे हैं, वो कुछ you know action initiatives नहीं ले पा रहे हैं। बहुत एक स्ट्रेस, टेंशन, एंजाइटी, रेस्टलेसनेस भी मिड जुलाई में वो महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और इसीलिए या फिर अदरवाइज भी एंड जुलाई के लिए एलोन एंड द हर्मिट के कार्ड्स कहते हैं कि बहुत एक अकेलापन महसूस कर रहे हैं। हो सकता है कि उतना एक एक्शन इनिशिएटिव नहीं ले रहे हैं और रीज़न सब Capricorn के Partner के लिए डिफर करेगा, लेकिन ये दोनों कार्ड्स कहते हैं कि कहीं एक फियर है, इनसिक्योरिटी है, कहीं इंट्रोस्पेक्टिव एनर्जीज में रह रहे हैं और कहीं बहुत ज़्यादा ही एक you know सोच उनके मन में चल रही है कि भाई कैसे चीज़ों को डील करें। एक स्पेस, एक अकेलापन या तो चाह रहे हैं या फिर महसूस कर रहे हैं। और अब देखते हैं कि जुलाई मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए जुलाई स्टार्टिंग के लिए जस्टिस का कार्ड कहता है कि बहुत लॉजिकली आप दोनों ही चीज़ों को डील कर रहे हैं, राइट एंड रॉन्ग के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा चीज़ों को देखते हुए दिख रहे हैं। एंड डीपर लेवल के लिए स्वीट टॉकिंग का कार्ड कहता है कि अच्छे से एक दूसरे से बात कर रहे हैं। यानी कि देखिए कहीं अगर मैं ब्रॉडर लेवल के लिए देखूं तो Capricorns आपके Partner की तरफ से या फिर ओवरऑल एक कॉम्पोजिट एनर्जीज आप लोगों में इमोशंस मिसिंग रहते हुए दिख रहे हैं। आपके Partner के लिए ज़्यादा राइट एंड रॉन्ग के पॉइंट ऑफ व्यू से वो चीज़ों को देख रहे हैं। इनफैक्ट देखिए आपके लिए भी यहाँ पे टैबू का कार्ड है तो आपकी भी वैसी एनर्जीज रह सकती हैं। हालांकि देखिए आपके लिए टू ऑफ इमोशंस रिवर्स का कार्ड है तो किसी लेवल पे आप फिर भी इमोशनल हो रहे हैं। आपके Partner बहुत एक फियर, बहुत एक इनसिक्योरिटी, बहुत एक लो एनर्जीज में रहते हुए दिख रहे हैं। एक अकेलापन बहुत ज़्यादा महसूस करते हुए दिख रहे हैं और कहीं इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी फिर से कहूँगी कि you know बहुत सोच समझ के चीज़ों को डील कर रहे हैं। हो सकता है डिसीजन चॉइसेस लेने हैं, उसके बारे में डिस्कशंस आप दोनों के बीच में बहुत हो रहे हैं और आप दोनों ही किसी ना किसी लेवल पे एक दूसरे का साथ चाह रहे हैं। आप दोनों की एनर्जीज जो भी हों, लेकिन मन ही मन आप दोनों हम आप दोनों ही एक दूसरे का साथ हमेशा के लिए चाहते हुए दिख रहे हैं। और यहाँ पे हेरोफेंट का कार्ड कहता है कि बहुत फिक्सेटेड, बहुत रिजिड कुछ चीज़ों के लिए होते हुए दिख रहे हैं। होता है ना कि भाई ये तो चाहिए, ये तो होना ही चाहिए, या फिर जब तक ये नहीं होगा तब तक आगे नहीं बढ़ सकते हैं। और कहीं ट्रेडिशंस, कल्चर और जो पुरानी एक ख्यालात होते हैं उनके बेसिस पर ही चीज़ों को आगे लेकर जाना चाह रहे हैं। कहीं देखिए सोसाइटी के जो भी रूल्स हैं, जो भी घर के बड़े हैं, वो या तो इंटरफेयर कर रहे हैं या फिर उनकी इन्वॉल्वमेंट हो रही है और उन्हीं के तरीके से, उन्हीं के हिसाब से चीज़ों को फर्दर लेके जाने की एक कोशिश, लेके जाने का एक एफर्ट रहता हुआ दिख रहा है। और हेरोफेंट का कार्ड कहीं मैरिज को भी रिप्रेजेंट करता है, टुगेदर का कार्ड भी कहीं you know एक टुगेदरनेस की बात करता है। तो कहीं हो सकता है कुछ Capricorn और उनके Partner के बीच में शादी, मैरिज को लेकर भी बातचीत चल रही है या फिर इससे रिलेटेड एक्शन इनिशिएटिव्स हो रहे हैं। हालांकि देखिए आप दोनों की एनर्जीज देखें तो कुछ इश्यूज मसले रह रहे हैं, लेकिन जुलाई मंथ ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है, या फिर मैं कहूँगी कि मैरिज, शादी की बात चल रही है। अब कुछ के लिए हो सकता है कि आप दोनों की एक दूसरे के साथ मैरिज से रिलेटेड बातचीत चल रही है, या फिर आपके Partner की किसी और के साथ मैरिज की कोई बातचीत चल रही है, या उनके पेरेंट्स उनके ऊपर प्रेशर डाल रहे हैं, या आपके पेरेंट्स डाल रहे हैं, या अगर एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर है तो सोसाइटी, रिलीजन के हिसाब से आप चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं। तो देखिए आपकी रीडिंग है और आपकी सिचुएशन है, आप बेहतर समझ पाएंगे। यहाँ पर मैं बहुत ब्रॉडर लेवल के लिए आपको बता रही हूँ, एनर्जी लेवल पे बता रही हूँ। एंड जो भी हो, कहीं एंड जुलाई के लिए two of inspiration and beauty के कार्ड्स कहते हैं, चीज़ें किसी लेवल पे रिजॉल्व होती हुई दिख रही हैं। कहीं एक दूसरे के अंदर जो भी ब्यूटीफुल चीज़ें हैं, इस Relationship में जो भी ब्यूटीफुल एनर्जीज़ हैं, उस पर फोकस करते हुए बहुत कॉन्फिडेंटली चीज़ों को आगे लेकर जाना चाह रहे हैं, या फिर चीज़ें नेक्स्ट लेवल पे आगे बढ़ रही हैं। जो भी आप दोनों महसूस कर रहे हैं, मैं फिर से कहूँगी कहीं Relationship में बहुत इश्यूज मसले नहीं रहते हुए दिख रहे हैं। और फिर से कहूँगी एंड जुलाई में पॉजिटिवली चीज़ें नेक्स्ट लेवल पर जाती हुई दिख रही हैं या फिर आगे बढ़ती हुई दिख रही हैं। तो ये था Capricorns आप लोगों के लिए जुलाई 2024 की लव टैरो रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।